नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से ZX News में। चीन ने महामारी पूरी दुनिया में फैला दी है और आज चीन की सरकार अपने देश में बैठी नोटों की गड्डियों को गिन रही है। दोस्तों, चीन की सरकार ने कोरोना वायरस से जीत हासिल कर ली है और इसी जीत के कारण आज पूरी दुनिया में सबसे तेज गति से रिकवरी चीन की हो रही है। चाइना ने अपने पहले क्वार्टर के आंकड़े जारी कर दिए हैं, जिसमें उसकी जो ग्रोथ है अठारह दशमलव छः फीसदी रही है। चीन के अंदर काम धंधे खुल गए हैं और चीन के लोग फैक्ट्रियों में अपना काम फिर से देखने लगे हैं और उनकी जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो भी फिर से सुधर रहा है। लेकिन भारत के अंदर क्या हो रहा है? भारत के अंदर दूसरी कोरोना वायरस की लहर आ गई है और एक बार फिर से बड़े-बड़े शहरों में मजदूर अपने घरों को पलायन कर रहे हैं, क्योंकि आज भारत में कोविड नाइन्टीन के दो लाख सत्रह हजार केस रजिस्टर किए गए हैं। दोस्तों, इन केसों का सामने आना भारत की कोविड की सेकंड वेव के प्रति जो हमारी तैयारियां थी पूरी नहीं हो सकी हैं, इसी को ही दिखाता है। भारत की सरकार ने वैक्सीन बना ली, बहुत अच्छा काम किया, लेकिन भारत की सरकार की ये गलती तो आपको भी माननी होगी कि उसने दूसरी लहर के लिए तैयारी नहीं की और जो रूल और रेगुलेशन स्ट्रिक्ट पालन करना चाहिए वो रूल रेगुलेशन उसने पालन नहीं किया। आज हालात ये हैं कि दिल्ली से लेकर महाराष्ट्र तक जो कोविड के अस्पताल हैं वहाँ पर अस्पतालों में बेडों की कमी हो गई है, ऑक्सीजन की कमी हो गई है और जो हाल हम देखा करते थे इटली और ब्राज़ील जैसे देशों का, अमेरिका जैसे देशों का, वो हाल भारत का हो गया है। हालांकि भारत की सरकार अब पचास हज़ार लीटर जो एक ऑक्सीजन है वो दुनिया के दूसरे देशों से इंपोर्ट करने की बातें बोल रही है, लेकिन फिर भी ऑक्सीजन की सप्लाई पूरी होगी या नहीं होगी, क्योंकि एक एक दिन में दो दो लाख केसों का सामने आना ये यही दिखाता है कि भारत में कोविड की सिचुएशन अब बिगड़ रही है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बताएं कि ये कोरोना वायरस बढ़ा क्यों है। ये इसलिए बढ़ा है क्योंकि कुंभ मेला लगा हुआ है और जो लोग हैं कभी वृंदावन जा रहे हैं, कभी किधर रूट पर जा रहे हैं। जाहिर सी बात है कि पहली लहर के कारण जो लोग घूमने का बहुत शौक़ रखते हैं वो भी जब ये कोविड की पहली लहर थमने लगी और वैक्सीनेशन की ड्राइव शुरू हुई तो लोगों को लगा कि अब वो घूमने फिरने जा सकते हैं और स्थिति कंट्रोल में है, लेकिन पिछले 10 दिनों के अंदर स्थिति आउट ऑफ कंट्रोल हो गई है। भारत के अंदर अस्पतालों की जो स्थिति दयनीय है वो आज बहुत ही शर्मसार कर देने वाली है। भारत की सरकार ने पहली लहर के अंदर लॉकडाउन इसलिए लगाया था क्योंकि उसे पता था कि जो सिचुएशन है वो बिगड़ सकती है, लेकिन लोगों के अंदर भी डर था। लेकिन जो जैसे ही वैक्सीनेशन शुरू हुई लोगों का डर ख़त्म हो गया और अब लोग खुलकर इधर से उधर जाने लगे हैं। और यही जो उनकी जो एक ट्रैवलिंग का जो काम फिर से शुरू हुआ है, यही सारे परिवार को कोरोना से एक इन्फेक्टेड कर रहा है। यही कारण है कि दो-दो लाख केस आज भारत में रजिस्टर हो रहे हैं। दोस्तों, इन सभी केसों का रजिस्टर होना आप किसको जिम्मेवार मानते हैं? भारत की मोदी सरकार को, जनता को या फिर चाइना को? कमेंट सेक्शन में राय का इजहार जरूर कीजिएगा।